तो चलिए आज जो है कि हम लोग शुरू करने वाले हैं सारणिकों के गुण। तो सारणिकों के गुण जो है आपके क्या क्या हैं, सभी गुणों को इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं। इसके बाद अगले वीडियो में जो है कि आपका प्रश्नावली जो है कि शुरू की जाएगी और इसमें जो है कि आपको जो भी मैं गुणधर्म समझाऊंगा आपको जो है कि सभी गुणधर्म याद रखना है कि किस तरह से गुणधर्मों का उपयोग आप कर सकते हैं और सभी गुणधर्मों पर जो है कि मैं एक एक एग्जाम्पल आपको समझाने वाला हूँ। तो यहाँ पर हम लोग बात करते हैं गुणधर्म नंबर पहले का। गुणधर्म नंबर पहला ये है कि किसी भी सारणी के, यानी कोई सारणी है, यदि किसी भी सारणी के सभी पंक्ति को यदि स्तंभ बना दिया जाए और या सभी स्तंभ को यदि पंक्ति बना दिया जाए तो जो सारणी का मान होता है, दोनों कंडीशन में सारणी का मान दोनों क्या होता है, बराबर होता है। पहला गुणधर्म ये है कि किसी सारणी के प्रत्येक पंक्ति को स्तंभ में तथा प्रत्येक स्तंभ को पंक्ति में यदि बदल दिया जाए तो उस सारणी का जो मान होता है उस सारणी का मान क्या होता है, अपरिवर्तित रहता है। तो पहला गुणधर्म ये है कि जैसे मान लीजिए कोई भी सारणी दो क्रम का मैं समझा दे रहा हूँ, एक दो तीन, और यहाँ पर दो एक चार हो जाए, यहाँ पर दो तीन आपका एक हो जाए, ठीक है, या यहाँ पर जो है आप पाँच कर दीजिए। करें ये जो आपकी कोई सारणी है, इस सारणी का जब आप विस्तार करते हैं उस समय, गुणधर्म नंबर पहला समझिएगा, इस सारणी का हम लोग विस्तार करते हैं तो विस्तार का फॉर्मूला क्या चलता है, प्लस माइनस और क्या चलता है, प्लस। एक यदि लेते हैं तो एक लेंगे तो ये छूट जाएगा और ये छूट जाएगा, ये दोनों बच जाएंगे तो एक पाँच पाँच हो जाएगा, माइनस तीन चौके बारह, यहाँ पर माइनस टू आएगा, फिर ये छूट जाएगा तो इससे इसमें होगा, देखिए ये छूटेगा और ये तो हमेशा, ये वाला तो हमेशा आपका छूटेगा, ठीक है। दो लेंगे तो दो के सामने वाला ये छूट जाएगा, ये दोनों बचेंगे तो दो पाँचे दस, माइनस दो चौके कितना हो जाएगा आठ, इसके बाद प्लस है कितना तीन। यहाँ पर ये समझिए इसका जब मल्टीप्लाई का यानी कि ये छूट जाएगा और ये दोनों बच जाएंगे तो दो तीन छः माइनस दो एकम दो। अब यहाँ पर समझिए एक गुणे बारह में से पाँच घटेगा माइनस सात हो जाएगा, ठीक है, सात पाँच बारह होता है। अब माइनस टू मल्टीप्लाई दस में से आठ घटेगा दो हो जाएगा, प्लस तीन गुणे छः में से दो घटेगा कितना हो जाएगा चार। अब देखिए मल्टीप्लाई कराएंगे तो माइनस एक हो जाएगा, माइनस सात हो जाएगा, माइनस दो दूनी के चार और प्लस तीन चौके बारह हो जाएगा। देखिए सात चार कितना होता है माइनस ग्यारह हो जाएगा और ये हो जाएगा प्लस बारह, बराबर कितना हुआ एक। क्या ये जो आपकी सारणी है इस सारणी का मान एक आया कि नहीं आया? अब ये कह रहा है, कंडीशन ये बना रहा है आपका कि सभी पंक्ति को स्तंभ में बदल दिया जाए। देखिए ये आपकी आर वन है, are to है और ये क्या है आर थ्री. तो सभी पंक्ति जो है यानी ये पंक्ति है और या सभी स्तंभ, या स्तंभ ले लीजिए या पंक्ति को ही ले लीजिए। यहाँ से सी वन है, सी टू है और क्या है सी थ्री। अब देखिए क्या करना है, ध्यान से आप समझते रहिए। ये कंडीशन कह रहा है पहला गुणधर्म कि यदि जो सी वन है यहाँ पर देखिए सी वन जो है यानी कि सी टेंस टू मैं कर रहा हूँ आर और are tends to सी, यानी कि पंक्ति को स्तंभ बना दीजिए या स्तंभ को पंक्ति बना दीजिए। तो अब देखिए कैसे मैं लिख रहा हूँ, स्तंभ को पंक्ति बनाना है तो सी वन है यहाँ पर, तो ये सी वन को उठाना है, ऐसे सी टू में लिखना है, तो सी वन में हो जाएगा ए, एक, सॉरी are one में लिखना है और are to में और किसमें, आर थ्री में। सी वन को लिखना है ना, यानी कि स्तंभ को पंक्ति में लिखना है। तो सी वन पहला है एक सी वन में, इसके बाद दो है तो यहाँ पर दो आ जाएगा आर वन में, दो है तो यहाँ पर भी दो। इसके बाद किसकी बारी, सी टू की बारी लिखेंगे तो आप are to से स्टार्ट करेंगे, तो यहाँ पर दो है, यहाँ पर एक है, यहाँ पर क्या है तीन। अब सी थ्री से लिखेंगे तो आर थ्री से स्टार्ट करेंगे, तीन चार और ये क्या पाँच। क्या सभी स्तंभ को पंक्ति बना दिए कि नहीं बना दिए? बना दिए सभी स्तंभ को पंक्ति। और ये कह रहा है कि इस कंडीशन में जो आंसर आएगा दोनों का आंसर आपका क्या होगा, सेम होगा। ठीक है, चलिए तो फिर आर वन से विस्तार कीजिए तो यहाँ पर हो जाएगा वन कोष्टक में, ये तो आपका हमेशा छूटेगा। अब एक के सामने ये आ रहा है तो ये छूट जाएगा, ये दोनों बच जाएंगे तो एक पाँच पाँच हो जाएगा, माइनस चार तीन बारह। इसके बाद दो चिन्ह क्या चलता है, प्लस माइनस प्लस, दो आ जाएगा तो माइनस दो आपका हो जाएगा। अब ये छूट जाएगा, ये दोनों आपके बच जाएंगे, तो दो पाँचे दस माइनस तीन तिली के नौ, फिर आपका प्लस टू आएगा तो प्लस टू। आपको मैं पिछले वाले वीडियो में बता चुका हूँ विस्तार से कि आपको कैसे विस्तार करना है, आप देखेंगे उस वीडियो को तो ये सभी समझ में आ रहा होगा कि आपका कैसे प्रसार हो रहा है। तो दो चौके आठ और माइनस हो जाएगा तीन एकम तीन। ठीक है, ये कंडीशन बन गई। अब देखिए एक गुणे हो जाएगा बारह में से पाँच घटेगा माइनस सात हो जाएगा, माइनस टू मल्टीप्लाई दस में से नौ घटा एक हो जाएगा, प्लस दो गुणे आठ में से तीन घटेगा कितना हो जाएगा पाँच, मल्टीप्लाई कराइए माइनस सात हो जाएगा, माइनस दो हो जाएगा, आप प्लस पाँच दूने कितना दस, सात दो कितना हो जाएगा माइनस नौ हो जाएगा, प्लस दस हो जाएगा। यहाँ पर आपका हो गया कितना दस में से एक घटा, दस में से नौ घटा एक, ये रहा आपका क्या आंसर। ठीक है, क्या दोनों कंडीशन में आंसर सेम आया है कि नहीं आया? तो गुणधर्म नंबर ये कह रहा है मेरे प्रिय छात्रों कि यदि किसी पंक्ति यानी कि सभी जो पंक्ति है, यदि कोई भी आपकी सारणी दी गई है तो सभी सारणी को या तो पंक्ति में बदल दीजिए, सभी पंक्ति को या तो स्तंभ में बदल दीजिए, या तो सभी स्तंभ को किस में बदल दीजिए, पंक्ति में। तो दोनों कंडीशन में जो है ना उसका मान दोनों का क्या होगा सेम। सभी को यदि चेंज करते हैं तब, ये नहीं कि एक दो को करेंगे तो आपको दिक्कत हो जाएगी, ठीक है ना। तो सभी पंक्ति को स्तंभ बना दीजिए या सभी स्तंभ को यदि पंक्ति आप बना देते हैं तो उस कंडीशन में दोनों का जो मान होता है, दोनों का मान सेम होता है, जो कि मैं एग्जाम्पल द्वारा आपको ये समझा चुका हूँ कि दोनों कंडीशन में आपका वैल्यू जो है दोनों का सेम आता है। तो ये रहा गुणधर्म नंबर एक कि किसी भी सारणी के सभी पंक्ति को स्तंभ बना दिया जाए या सभी स्तंभ को पंक्ति बना दिया जाए तो उस समय जो आपका सारणी का मान होता है दोनों कंडीशन में सारणी का मान क्या होता है, बराबर होता है। तो ये ये जो है आप एग्जाम्पल समझ गए होंगे कि कैसे जो है कि गुणधर्म नंबर एक अप्लाई होगा।
चलिए इसी के साथ मैं बढ़ता हूँ आपको लेकर के गुणधर्म नंबर दो की तरफ, ठीक है। तो यहाँ पर गुणधर्म नंबर दो आप समझ लीजिए कि कैसे जो है गुणधर्म नंबर दो आपको सॉल्यूशन करना है। ये पहला गुणधर्म रहा, दूसरा गुणधर्म देखिए यहाँ पर दूसरा मैं गुणधर्म ले रहा हूँ, तो इस चीज़ को मैं इसी को रहने देता हूँ ऐसे ही, ठीक है। ये वाला सारणी यही रहने दीजिए गुणधर्म नंबर दो के लिए भी। चलिए तो यहाँ पर ये चीज़ें, अब यहाँ पर क्या कह रहा है ध्यान दीजिएगा, ये भी मैं सब चीज़ें हटा देता हूँ। अब देखिए इसमें कंडीशन क्या बनाएगा, थोड़ा मैं छोटा ले लेता हूँ, ठीक है। तो इसको भी हटा देते हैं, गुणधर्म नंबर दो के लिए थोड़ा अलग चेंजिंग कर देते हैं। तो ये आपका पहला गुणधर्म था, दूसरा गुणधर्म में हम लोग क्वेश्चन ले रहे हैं कोई और, देखिए one two five zero one three two four आपका सिक्स, ठीक है। ये आपका है गुणधर्म नंबर दो में आप आपका अप्लाई कैसे किया जाएगा ध्यान दीजिएगा, ठीक है। देखिए कह रहा है कि यदि किसी सारणी की दो आसनन पंक्ति या स्तंभ को परस्पर बदल दिया जाए तो सारणी का मान में कोई परिवर्तन नहीं होता है, उसका चिन्ह बदल जाता है। देखिए यहाँ पर कंडीशन क्या कर रहा है कि, कि यदि कोई भी सारणी है, ये आपका मान लीजिए आर वन है, are to है और ये क्या है आर थ्री, ये सी वन है, सी टू है और ये क्या है सी थ्री। करें कि यदि किन्हीं दो पंक्तियों को आपस में बदल दिया जाए या किन्हीं दो स्तंभों को आपस में बदल दिया जाए तो उस कंडीशन में जो सारणी का मान होता है केवल आपका चिन्ह चेंज हो जाता है। जैसे ये आपकी सारणी दे रखी है, ये आपकी सारणी दी हुई है ना, तो ये जो आपकी सारणी दी हुई है इसका पहले वैल्यू देख लीजिए कितना आ रहा है। ये तो हम लोग चेंजिंग पहले नहीं किए हैं, इसका कह रहे हैं कि पहले वैल्यू इसका निकाल लीजिए कितना आ रहा है। तो आर वन से जब विस्तार करेंगे तो वन हो जाएगा, तो ये तो आपका हमेशा छूट जाएगा, वन के सामने ये है तो ये छूट जाएगा, ये दोनों बच जाएंगे, तो एक छः छः माइनस तीन चौके बारह, फिर यहाँ पर प्लस हो जाएगा माइनस और क्या प्लस, इसके बाद क्या है माइनस जीरो, जीरो है तो जीरो से मल्टीप्लाई करें जीरो हो जाएगा, जीरो से आप छोड़ सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। जीरो से जीरो से जो है कि हम लोग छोड़ सकते हैं क्योंकि इसमें जो भी वैल्यू आएगा जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो हो जाएगा, तो इससे अच्छा है कि जीरो वाले को छोड़ दीजिए और फिर उठाइए किसको प्लस टू को, तो ये इसके सामने ये आ रहा है तो ये दोनों बच जाएंगे, तो दो तीन छः माइनस एक पाँच पाँच। देखिए वन मल्टीप्लाई बारह में छः घटा माइनस छः प्लस दो मल्टीप्लाई सिक्स में से फाइव घटा वन, तो ये हो जाएगा माइनस सिक्स और ये हो जाएगा प्लस कितना टू, तो ये टोटल वैल्यू आपकी हो जाएगी फोर। देखिए अब ये गुणधर्म नंबर चार ये कह रहा है कि यदि आपका ये आंसर माइनस चार आया है, गुणधर्म नंबर दो ये कह रहा है कि यदि आपका ये माइनस चार आया है आंसर, तो यदि किन्हीं दो पंक्ति यानी आर वन को are to पे ले जाइए या are to को आर वन पे ले जाइए उस कंडीशन में, या सी वन को सी टू पर ले जाइए या सी वन को सी टू पर ले जाइए या सी सी टू को सी वन पर, या सी थ्री को सी टू पे ले जाइए या सी टू को सी थ्री पे। यदि इनका दो पंक्तियों का आपस में यदि चेंजिंग करते हैं तो उस कंडीशन में जो मान मिलता है सिर्फ आपका मान वही रहेगा, सिर्फ आपका चिन्ह चेंज हो जाता है। जैसे यहाँ पर माइनस चार है तो इनका आपस में बदल करके जब सोल्यूशन करेंगे तो ये माइनस में आ रहा है तो उस कंडीशन में वो प्लस आ जाएगा आंसर, ठीक है। तो चलिए इस एग्जाम्पल को भी हम लोग समझ लेते हैं। तो चलिए यहाँ पर किसी को भी आप चेंज कर सकते हैं, आप स्वतंत्र हैं, ठीक है। तो चलिए मैं आर थ्री वाले को चेंज करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर मैं चेंज कर रहा हूँ कि R three tends to R two और R two tends to R three, यानी कि आर थ्री को are to पे ले जा रहे हैं और are to वाले को किस पे, आर थ्री वाले पे, यानी कि ये जो पूरा है ये सभी अवयव यहाँ पर आएंगे और ये सभी अवयव यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। चलिए तो ये आपका आर वन का इंडिकेट नहीं किया गया है तो आर वन आपका सेम वैसे ही रहेगा, ठीक है, दो। अब इनका चेंजिंग हो, ये पूरा आर थ्री वाला are to पे जाएगा, यानी कि ये हो जाएगा फाइव थ्री और क्या सिक्स, और ये हो जाएगा टू वन और क्या फोर। अब इस कंडीशन में देखते हैं कि जो मान होता है ये आप तुरंत बता सकते हैं कि सर हाँ ये आपका माइनस चार आया है तो इस कंडीशन में आपका आंसर कितना आना चाहिए, ठीक है। और हाँ कहीं मल्टीप्लाई गुणा भाग से आप चेक करते रहिएगा, कहीं मिस्टेक ना हो। चलिए फिर आर वन से विस्तार करते हैं तो ये आपका आर वन हो जाएगा, are to हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा आर थ्री, बनेगा यही कंडीशन। अब चलिए फिर यहाँ से आर वन से देखिए ये कंडीशन आप बना रहे हैं, किसी से भी करेंगे तो आपका माइनस आएगा, या आप आर थ्री से विस्तार करते हैं तो आपका सेम जो है आपका माइनस चार आया है ना, तो आपका जो इसका आंसर आएगा आर थ्री से विस्तार करेंगे तो प्लस आपका चार आएगा। आप करके देख सकते हैं, ठीक है। चलिए हम लोग आर वन से हमेशा करेंगे। चलिए यहाँ पर हम लोग एक ले रहे हैं तो एक लेंगे तो ये छूट जाएगा, ये छूट जाएगा, ये दोनों बच जाएंगे तो तीन चौके बारह हो जाएगा, माइनस छः कम छः, ठीक है। इसके बाद जीरो से तो करना नहीं क्योंकि जीरो का विस्तार करेंगे तो आपका जीरो ही हो जाएगा, तो उसको छोड़ दीजिए जीरो वाले को, सिर्फ क्या लीजिए टू। चिन्ह क्या चलता है प्लस माइनस प्लस, ये चिन्ह चलता है ना plus minus plus, plus two, ये छूट जाएगा और ये छूट जाएगा, ये दोनों बच गए तो एक पाँचे पाँच माइनस दो तीन छः, तो ये हो जाएगा एक मल्टीप्लाई, ठीक है, बारह में से छः घटेगा छः प्लस टू मल्टीप्लाई पाँच में से माइनस छः घटेगा माइनस एक, और छः में से पाँच घटेगा तो कितना हो जाएगा माइनस एक। चलिए देखते हैं, छः हो जाएगा, दो से माइनस एक में गुणा तो माइनस दो हो जाएगा और ये घटेगा कितना हो जाएगा चार। ये आपका क्या हुआ फाइनल आंसर। क्या दोनों कंडीशन में सिर्फ चेंज हुआ कि नहीं, चिन्ह ना चेंज हुआ है। तो यही गुणधर्म नंबर चार ये कह रहा है कि किन्हीं दो पंक्ति को या किन्हीं दो स्तंभ को यदि आपस में बदल देते हैं ना तो जो आपका सारणी का मान होता है सिर्फ उनके चिन्ह में परिवर्तन हो जाता है, उनके चिन्ह में। यहाँ पर हम लोग जब चेंजिंग नहीं किए हैं तो उस कंडीशन में माइनस चार आ रहा, चार आ रहा है और यहाँ पर जब हम लोग चेंजिंग कर दिए तो उस कंडीशन में जो है कि आपका प्लस चार आ रहा है, ठीक है। तो ये दोनों कंडीशन आप लोग समझ में आ गई कि ये जो है आपका गुणधर्म नंबर चार क्या आपसे कह रहा है, ठीक है। तो आप कभी भी जो है कि सिर्फ पंक्ति, दो पंक्ति या दो स्तंभ को यदि आपस में चेंजिंग करते हैं तो उस कंडीशन में केवल आपका चिन्ह चेंज हो जाता है, ठीक है। चलिए यहाँ पर यदि आपका मान लीजिए सपोज that plus आता है तो इस कंडीशन में आपका यहाँ पर माइनस आपका आएगा। तो ये रहा मेरे प्रिय छात्रों गुणधर्म नंबर आपका तीन, अ, दो रहा, ठीक है। चलिए इसी के साथ मैं आपको लेकर चलता हूँ गुणधर्म नंबर तीन की तरफ। तो इस चीज़ को मैं हटा देता हूँ और हटा करके आगे देखते हैं कि गुणधर्म नंबर तीन जो है आपका क्या है, क्योंकि जब तक ये गुणधर्म आपको पता नहीं रहेगा तब तक आप जो है प्रश्नों का सलूशन नहीं कर पाएंगे। और ये वीडियो जो है कि आपको ज़्यादा पसंद आ रही है तो इस वीडियो को लाइक शेयर अपने दोस्तों में जरूर कीजिएगा। चलिए आगे देखते हैं, बात करते हैं गुणधर्म नंबर तीन की। देखिए गुणधर्म नंबर तीन क्या कह रहा है, ध्यान से आप समझिए। यदि किसी सारणी की किसी पंक्ति या स्तंभ के सभी अवयव शून्य हो तो उस सारणी का मान शून्य होता है। गुणधर्म नंबर तीन ये कह रहा है कि यदि कोई आप सारणी लेते हैं, कोई आप सारणी लेते हैं, यदि उस सारणी के किसी भी पंक्ति या किसी भी स्तंभ के सभी अवयव यदि शून्य होते हैं तो उस सारणी का मान जीरो होता है। जैसे मैं कोई स्तंभ ले रहा हूं, देखिए तीन चार दो, ठीक है, जीरो जीरो जीरो, एक दो पाँच, ठीक है। तो यहाँ पर गुणधर्म नंबर तीन कह रहा है कि यदि कोई भी पंक्ति हो या कोई भी स्तंभ हो, यदि उसके सभी अवयव शून्य हो तो उस सारणी का मान शून्य आपका होता है। जैसे ये आपका आर वन हो गया, are to हो गया और ये क्या हो गया R three, C one C two और क्या सी थ्री। क्या ये बताइए R one R two R three या C one C two C three में किसके सभी अवयव शून्य है? तो आपके देखने के लिए मिल रहा है आपको कि सी टू के जो अवयव हैं सभी शून्य है। तो गुणधर्म नंबर ये कह रहा है किसी भी पंक्ति या किसी स्तंभ का सभी अवयव शून्य हो तो उस सारणी का मान पूरा जीरो होता है। उस सारणी का मान टोटल ये आप बता देंगे सर पूरा सारणी का मान कितना होगा, जीरो। क्यों जीरो होगा? क्योंकि गुणधर्म से, क्योंकि सी वन के सभी अवयव शून्य है, अतः सारणी का मान क्या होगा, जीरो होगा, ठीक है। तो कहीं भी हम लोग किसी भी सारणी में यदि हम लोग को सिद्ध करना होगा जीरो के बराबर, तो हम लोग का प्रयास ये रहेगा कि जोड़ घटा करके हम लोग किसी भी पंक्ति या किसी भी स्तंभ के यदि सभी अवयव को जीरो कर दे तो आसानी से उस सारणी का मान क्या हो जाएगा, जीरो आपका हो जाएगा गुणधर्म से, ठीक है ना। तो इस कंडीशन को आप लोग याद रखिएगा। तो चलिए हम लोग विस्तार करके भी देख लेते हैं कि ये जो आपका गुणधर्म है वास्तव में गुणधर्म सत्य है या असत्य, यानी कि सही है या गलत है, ठीक है। तो चलिए हम लोग विस्तार करके भी देख लेते हैं कि वास्तव में इसका मान जीरो आ रहा है कि नहीं, तभी तो हम लोग को अच्छी तरह समझ में आएगा कि वास्तव में ये जो आपका गुणधर्म लागू हो रहा है ये गुणधर्म आपका सही कह रहा है या गलत। चलिए फिर आर वन से हम लोग विस्तार करेंगे तो चिन्ह क्या चलता है, प्लस माइनस और क्या प्लस।
ठीक है, देखिए तो यहाँ पर चिन्ह तीन लेते हैं, तीन ले लेंगे आप, तो तीन लेंगे तो ये छूट जाएगा, ये तो आपका हमेशा कंडीशन बनेगी, छूटेगा। तीन के सामने ये दोनों आपके छूट जाएंगे। जीरो से पाँच में गुणा जीरो माइनस जीरो से दो में गुणा जीरो, ये जीरो की कंडीशन है तो जीरो वाली कंडीशन तो ऐसे भी जीरो आती है, तो चलिए जीरो वाली भी कंडीशन इसमें ले लेते हैं इस बार। अब इसको छोड़ दीजिए, ये दोनों बच जाएंगे तो चार पचे नहीं, हाँ चार पचे बीस माइनस दो दूनी के चार, फिर प्लस वन आ जाएगा, तो ये छूट जाएगा ना, ये दोनों बचेंगे तो चार से जीरो में गुणा जीरो माइनस दो से जीरो में गुणा जीरो। समझ में आई बात? यहाँ पर देखिए तीन मल्टीप्लाई जीरो में से जीरो घटा जीरो प्लस जीरो मल्टीप्लाई बीस में से चार घटा कितना हो जाएगा सोलह प्लस वन मल्टीप्लाई जीरो में से जीरो घटा जीरो। देखिए तीन में जीरो से गुणा जीरो, जीरो से सोलह में गुणा जीरो, जीरो से एक से जीरो में गुणा जीरो बराबर कितना हो जाएगा जीरो। ये रहा आपका क्या फाइनल आंसर। क्या ये जो आपका गुणधर्म है सही कह रहा है या गलत कह रहा है? गुणधर्म सत्य कह रहा है ना, क्योंकि जो भी ये सारणी का वैल्यू है सभी सारणी का मान क्या होगा शून्य आपका हो जाएगा। कब? यदि किसी भी पंक्ति या किसी भी स्तंभ के सभी अवयव शून्य हो तब। ये समझ में आई बात? तो ये रहा आपका गुणधर्म नंबर तीन, जो कि मैं एग्जाम्पल द्वारा आपको अच्छी तरह समझा दिया हूँ कि वास्तव में ये प्रतिबंध जो लग रहा है वास्तव में सही होगा या गलत। ठीक है, चलिए ये वीडियो ज़्यादा पसंद आ रहा है तो इस वीडियो को लाइक शेयर अपने दोस्तों में जरूर करें। चलिए इसी के साथ हम लोग बढ़ते हैं, लेकर के आपको लेकर बढ़ते हैं। ये तीन गुणधर्म रहा, इसके बाद हम लोग चलते हैं गुणधर्म नंबर चार की तरफ। ठीक है, चलिए देख लेते हैं गुणधर्म नंबर चार आपका क्या है। चलिए यहाँ पर हम लोग बात करते हैं गुणधर्म नंबर चार के चल तरफ जो है बढ़ते हैं। तो देखिए गुणधर्म नंबर चार ये है कि कह रहा है कि यदि किसी सारणी में कोई दो पंक्ति या दो स्तंभ समान हो, यदि कोई भी सारणी है यदि दो पंक्ति और या दो स्तंभ यदि समान उसके अवयव होते हैं तो उस समय जो है सारणी का मान जो होता है शून्य होता है। दो कंडीशन बन गई शून्य वाली, एक तो सभी अवयव जीरो हो तो भी आपका शून्य हो जाए किसी भी स्तंभ या किसी पंक्ति के, यदि सभी अवयव जीरो हो तो भी आपका शून्य हो जाता है, और यदि किसी भी दो पंक्ति या किसी दो स्तंभ के सभी अवयव समान हो तो भी उस कंडीशन में जो सारणी का मान होता है क्या होता है, जीरो आपका होता है। चलिए चौथा कंडीशन हम लोग देखते हैं। देखिए वास्तव में सही है गलत देख लेते हैं। जैसे आपका है तीन दो चार है, एक दो तीन है, तीन, यहाँ पर थोड़ा चेंज कर लीजिए, यहाँ पर नहीं तो पाँच कर दीजिए, तीन दो चार। ठीक है, देखिए ये जो आपका अवयव है, देखिए सी वन सी टू और क्या सी थ्री, यानी कि सी वन जो अवयव है यह बराबर है किस अवयव के, सी थ्री के, यानी कि जो मान सी वन में है वही मान किस में है, सी टू में। देखिए दो हम लोग स्तंभ को बराबर किए हैं कि नहीं किए हैं, जब दो स्तंभ बराबर है तो ये कह रहा है गुणधर्म नंबर चार कि जब दो पंक्ति या दो स्तंभ यदि बराबर अवयव के हों तो उस सारणी का मान जो होता है आपको क्या होता है, शून्य होता है। तो इस कंडीशन को हम लोग जांच करके देख लेते हैं। चलिए देख लेते हैं, आर वन से विस्तार करेंगे तो प्लस हो जाएगा, माइनस और क्या प्लस, तो तीन से विस्तार करेंगे तो देखिए ये वाला आर वन से हो रहा है तो ये वाला तो हमेशा कंडीशन बनेगा ही छूटेगा।
तीन से जब होगा तो ये छूटेगा, ये दोनों बच जाएंगे तो चार पाँच पाँच चौको बीस माइनस तीन दूनी के छः माइनस वन हो जाएगा। अब देखिए ये छूट जाएगा, ये दोनों बच जाएंगे ना, दो चौके आठ माइनस चार दूनी के आठ। समझ में आई बात। अब देखिए थोड़ा मल्टीप्लाई आप लोग देख लेंगे कहीं गलत ना हो, ठीक है। यहाँ से ये छूटेगा, ये दोनों बच जाएंगे तो दो तीन छः माइनस चार पचे बीस। अब चलिए आगे, तीन मल्टीप्लाई बीस में से छः घटे कितना होगा, चौदह माइनस एक गुणे ये हो जाएगा जीरो प्लस तीन गुणे बीस में से छः घटेगा कितना हो जाएगा, माइनस चौदह। अब ये हो जाएगा चौदह तिया अड़तालीस, चौदह तिया बयालीस, चौदह तिया कितना हो जाएगा बयालीस, ठीक है। देखिए तीन चौके बारह को दो हासिल एक और तीन एकम तीन एक चार, बयालीस हो जाएगा माइनस एक से जीरो में गुणा जीरो और प्लस से माइनस में गुणा आप माइनस कर देंगे तो तीन चौके बारह को दो हासिल एक, तीन एकम तीन एक चार, बयालीस हो गया। जीरो है तो जीरो को छोड़ दीजिए और ये बयालीस प्लस में है, ये बयालीस माइनस में है, कट जाएगा, कट करके टोटल वैल्यू कितना होगा जीरो। ये आ रहा क्या आंसर। क्या ये सही है गलत? किसी दो पंक्ति या किसी दो स्तंभ के सभी अवयव बराबर हो तो उस सारणी का मान क्या होता है, जीरो होता है। ये आप बराबर कर लिए ना। और हाँ, आप इस कंडीशन को भी जांच करके देख सकते हैं, चार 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 या तीन छः नौ और ये है चार चार आपका चार। देखिए ये सी वन सी टू बराबर है या आर वन are to में भी आप बराबर बराबर ले करके आप जांच कर सकते हैं कि क्या ये जो दोनों कंडीशन बन रही है, दोनों कंडीशन में आपके जो है मान शून्य हो रहे हैं या नहीं। तो इसको आप लोग हल करके जांच कर लेंगे कि वास्तव में ये सही बात है या गलत बात है, ठीक है। तो दो कंडीशन जीरो वाली बन गई, जीरो वाली दो कंडीशन। पहली कंडीशन ये बनी है कि यदि किसी भी पंक्ति या किसी भी स्तंभ के यदि सभी अवयव जीरो हो तो उस सारणी का मान जीरो होता है, पहली कंडीशन। दूसरी कंडीशन ये थी कि यदि किसी पंक्ति के दो स्तंभ, किसी भी दो स्तंभ या किसी भी दो पंक्ति के सभी अवयव समान हो तो उस सारणी का मान क्या होता है, जीरो होता है। दोनों कंडीशन हम मैंने समझा दिया हुआ है, ठीक है। तो इस कंडीशन को आप लोग जांच करके देख सकते हैं या वास्तव में ये सही है या आपका गलत है, ठीक है। तो चलिए इसी के साथ मैं आपको लेकर चलता हूँ पांचवें जो है गुणधर्म की तरफ कि पांचवा जो गुणधर्म है, पांचवा गुणधर्म आपका क्या है, ठीक है मेरे प्रिय छात्रों। चलिए तो पांचवा गुणधर्म देख लेते हैं कि पांचवा गुणधर्म क्या आपका कह रहा है। तो पांचवा गुणधर्म अप्लाई हम लोग करेंगे। और हाँ, ये वीडियो ज़्यादा पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक शेयर अपने दोस्तों में जरूर करें और हमारे साथ अभी तक नहीं जुड़ पाए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़ जाइएगा। गुणधर्म नंबर पाँच ये कह रहा है कि यदि किसी सारणी के किसी पंक्ति या स्तंभ के प्रत्येक अवयव में किसी एक अशून्य संख्या m से गुणा किया जाए तो सारणी का मान एम गुना होता है। देखिएगा यदि कोई भी सारणी है उसका यदि विस्तार करके आप मान निकालते हैं तो उस समय, या किसी संख्या से उसके किसी एक पंक्ति या किसी एक स्तंभ में यदि गुणा कर देते हैं और उसका जो मान होता है, दोनों का मान पहले से जितना आप पहले वाले अवयव से पहले वाले सारणी में जितने से गुणा करेंगे उसका मान उतना जो है गुना आपका हो जाएगा। तो एग्जाम्पल द्वारा मैं मैं समझा देता हूँ कैसे जो है कि आपका कहा जा रहा है। जैसे दो हो गया, तीन हो गया, एक हो गया, जैसे चार हो गया, एक हो गया, दो हो गया, तीन, दो और ये आपका हो गया कितना, आ, एक। जैसे ये आपकी सारणी है तो ये गुणधर्म नंबर पाँच ये कह रहा है कि इस सारणी का मान जो आपका फाइंड होगा इस समय, जैसे ये आपका दो हो जाएगा, विस्तार करते हैं देखते हैं, ये आपका हमेशा छूटेगा, ध्यान दीजिएगा, ये छूट जाएगा इसका एक एकम एक माइनस दो दूनी के चार, इसके बाद चिन्ह चलता है प्लस माइनस प्लस, आपको तो चिन्ह याद होगा, माइनस फाइव, इसके बाद ये छूट जाएगा, ये दोनों बच जाएंगे तो तीन एकम तीन माइनस एक दुए दो प्लस कितना हो जाएगा तीन कोष्टक में, ये छूट जाएगा, ये दोनों आपके बच जाएगा, तीन दूनी के छः माइनस एक एकम एक। अब देखिए दो मल्टीप्लाई चार में से घटा माइनस तीन हो गया, माइनस पाँच गुणे तीन में से दो घटा आपका एक हो जाएगा, प्लस तीन गुणे छः में से घटा कितना पाँच, तीन दूनी के छः माइनस पाँच प्लस तीन पाँचे पंद्रह, तो ये हो जाएगा छः पाँच ग्यारह हो जाएगा, आप प्लस पंद्रह, ये आपका बराबर हो जाएगा कितना चार। तो ये बताइए इस सारणी का मान चार आया है ना, और गुणधर्म नंबर पाँच ये कह रहा है कि ये जो सारणी आपकी दी गई है इस सारणी में किसी भी पंक्ति या किसी भी स्तंभ में, इस सारणी के किसी भी पंक्ति या किसी भी स्तंभ में यदि किसी अवयव से आप गुणा करते हैं, जिस संख्या से आप गुणा करेंगे उस सारणी का मान उतना गुना हो जाएगा, ठीक है ना। जैसे इस सारणी का मान चार आया है ना, तो चार आया है इस सारणी का मान, तो यदि मान लीजिए आप are to में जो है आप दो से गुणा कर दिए, are to में कौन से गुणा, दो, दो से गुणा कर दिए, तो are to में जब दो से गुणा करके आ, उसके बाद सारणी का मान निकालेंगे तो ये जो आपका फाइंड हुआ है इसका उतना गुना हो जाएगा, यानी कि इसमें दो, यानी कि are to में यदि दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो जो उस समय सारणी का मान निकलेगा आपका हो जाएगा दो चौके आठ। यदि पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे तो उस समय जो सारणी का मान होगा पाँच से मल्टीप्लाई हो जाएगा पाँच चौको बीस। तो चलिए मैं किसी पंक्ति या किसी स्तंभ में जो है कि किसी संख्या से मैं गुणा करके और आपको दिखा देता हूं कि वास्तव में गुणधर्म नंबर पाँच आपका क्या कह रहा है। देखिए यहाँ पर मैं गुणा कर रहा हूँ कि आर थ्री में जो है पाँच से मल्टीप्लाई, देखिए यहाँ पर यानी फाइव आर थ्री मैं कर दिया, यानी फाइव आर थ्री का मतलब यह हुआ कि आर थ्री में फाइव से गुणा, आर थ्री में फाइव से गुणा, या आप ऐसे भी लिख सकते हैं कि आर थ्री में पाँच से गुणा करने पर, ठीक है, आर थ्री में क से गुणा किया जाए, पाँच से गुणा करने पर आ, उस समय जो आपका सारणी का मान होगा जब पाँच से आप गुणा कर लें। हाँ, एक ये बात याद रखिएगा, ये सारणी में जब भी मल्टीप्लाई आप करेंगे ये सभी अवयवों में नहीं करना है, या तो आर वन के सभी अवयव में कीजिए, या तो आर वन के सभी अवयव में कीजिए, या तो are to के सभी अवयव में, या तो आर थ्री के सभी अवयव में, या तो सी वन के सभी अवयव में, या तो सी टू के सभी अवयव में, या तो सी थ्री के सभी अवयव में। यानी कि कोई भी आप पंक्ति या स्तंभ लेंगे तो उनके ही सिर्फ अवयव में गुणा करना है, बाकी सभी को छोड़ देना है। जैसे आप सी टू में गुणा करना चाहते हैं तो आपको सी टू वाले जितने अवयव हैं सभी में आपको गुणा करना पड़ेगा। ये नहीं कि सभी अवयव में, यानी कि जितना शेष बचा हुआ है सभी में गुणा कर दें, वो नहीं, आपको किसी एक ही पंक्ति या एक ही स्तंभ में गुणा करना है। तो ये आपका गुणा का नियम है इस सारणी में। तो चलिए गुणा करके हम लोग आर थ्री में गुणा कर रहे हैं ना, तो ये आपका हो जाएगा टू फाइव और क्या थ्री, इसके बाद थ्री वन और क्या टू। इसमें गुणा करेंगे क से पाँच से, तो पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी के दस, पाँच एकम पाँच, ठीक है। चलिए इस समय विस्तार करके देखते हैं आर वन से कितना मान मिल रहा है, दो हो जाएगा। अब ये तो हमेशा आपका छूट जाएगा, अब ये बच जाएगा और ये बच जाए, ये, ये, ये छूट जाएगा और ये छूट जाएगा, ये दोनों बच जाएंगे। एक पाँच पाँच माइनस दस दूनी के बीस, इसके बाद प्लस माइनस प्लस चलता है ना, माइनस आएगा फाइव, ये छूट जाएगा, ये दोनों बच जाएंगे, तीन पाँचे पंद्रह माइनस पाँच दूनी के दस प्लस कितना हो जाएगा तीन कोष्टक में, ये छूट जाएगा, ये दोनों आपके बच जाएंगे, तो तीन दहा में तीस माइनस पाँच एकम पाँच। चलिए देखते हैं कितना आता है, दो मल्टीप्लाई बीस में से पाँच घटा आपका माइनस पंद्रह हो जाएगा, माइनस पाँच गुणे यहाँ पर पंद्रह में से दस घटेगा पाँच हो जाएगा, प्लस तीन गुणे तीस में से पाँच घटेगा पच्चीस हो जाएगा, ठीक है। तो पंद्रह दूनी के पंद्रह दूनी के तीस हो जाएगा, माइनस ये हो जाएगा माइनस पाँच पच्चीस पच्चीस, ठीक है, प्लस पच्चीस तीन कितना हो जाएगा पचहत्तर बराबर तीस और पच्चीस जो है आपका हो जाएगा पाँच हो जाएगा, तीन दो पाँच, पचपन हो जाएगा माइनस में, प्लस कितना पचहत्तर। अब इन दोनों को घटा देंगे तो आपका हो जाएगा जीरो हो जाएगा, पाँच में से आ, सात में से पाँच घटेगा दो, बीस। ये रहा आपका क्या फाइनल आंसर। देखिए पहले आपको कितना आया था, चार आया था आंसर, पहले कितना आया था चार आया था, और जब पाँच से हम लोग मल्टीप्लाई किए हैं आर थ्री में तो आपका पाँच गुना हुआ कि नहीं हुआ, देखिए पाँच गुना आपका होगा तो पाँच से बोले पाँच को बीस, यानी बीस आया कि नहीं आया। तो गुणधर नंबर ये पाँच का रहा है, किसी भी सारणी में यदि कितने भी आ, किसी भी सारणी में यदि किसी एक पंक्ति या किसी एक स्तंभ में जितने से आप मल्टीप्लाई करते हैं तो उस सारणी का मान उतना गुना हो जाता है। तो जैसे पाँच से मल्टीप्लाई किए हैं तो पहले सारणी का मान चार आया था, अब पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे तो पाँच गुना हो गया, यानी कि चार का पाँच गुना करेंगे तो चार पच्चीस बीस, यदि छः से मल्टीप्लाई करेंगे तो चार छः के चौबीस हो जाएगा, यानी कि यहाँ पर पाँच से मल्टीप्लाई किए हैं तो पाँच गुना हो गया, यानी कि आपका टोटल हो गया फाइनल क्या बीस, ठीक है। तो ये रहा कुछ गुणधर नंबर पाँच का प्रोसेस। इसके बाद मैं आपको लेकर चलता हूँ गुणधर्म नंबर छः की तरफ, जो कि आपका ये जो है इस वीडियो का ये अंतिम गुणधर्म है। इसके बाद अगले वीडियो में हम आपके साथ मिलेंगे प्रश्नावली के साथ। तो गुणधर्म नंबर आपका छः क्या है, जरा गौर से आप समझते रहिए। गुणधर्म नंबर छः जो है बहुत ही ईजी प्रश्न है, आपको देखना है ये कि कैसे जो है आपका तोड़ा जा रहा है, ठीक है। तो देखिए इसमें गुणधर्म नंबर आपको छः में ज़्यादा दिक्कत नहीं होने वाला है, बस आपको तोड़ने का तरीका इसमें कह रहा है कि कैसे आपको तोड़ देना है, ठीक है ना। चलिए देखिए, कह रहा है कि यदि किसी पंक्ति या किसी स्तंभ का प्रत्येक अवयव दो राशियों का योग में हो तो सारणी को उसी कोटि के दो सारणिकों, सारणियों, सारणिकों के योग में जो है कि तोड़ दिया जाता है। समझ में आई बात? देखिए ध्यान दीजिएगा, जैसे मान लीजिए दो सारणिकों का योग का मतलब यह हुआ कि अंकों में मैं समझा दूं या अक्षरों में मैं समझा देता हूं, जैसे यक्स प्लस वाई हो जाए, ठीक है, जेड प्लस आर हो जाए, इस मान लीजिए जेड प्लस आर हो जाए, पी प्लस क्यू हो जाए, और यहाँ पर हो जाए P Q R S T U V, ठीक है, सभी इस मान में लिया गया है। अब देखिए ये क्या जो सी वन है, गुणधर्म नंबर पाँच ये कह रहा है कि, कि कोई भी पंक्ति या कोई भी स्तंभ यदि दो दो योग, दो दो जो है कि अवयवों के योग में हो, तो यहाँ पर दो दो का योग है कि नहीं है, तो उसको जो है उतने क्रमों में आपका तोड़ दिया जाता है। जैसे इस तरह से आपका सवाल दिया हो, यानी कि आपका सी वन में सभी दो दो पद है कि नहीं है, योग के रूप में है ना, तो ये कह रहा है गुणधर्म नंबर पाँच कि आप इसको तोड़ करके दो खंडों में कर सकते हैं, यानी कि यक्स जेड पी, पहले वाले को पहले लिख लीजिए, इसके बाद इसको लिखिए क्यू आर एस, इसको लिखिए टी यू वी, तोड़ दिया ना। आ यहाँ पर जब योग है तो यहाँ पर योग लगा देना है, माइनस रहेगा तो आपको माइनस लगा देना है, फिर सारणी लगाइए, इसके बाद दूसरा अवयव को लिखिए वाई आर क्यू, ठीक है, इसके बाद क्यू आर एस, इसके बाद टी यू वी, ये रहा आपका क्या फाइनल तोड़ने का तरीका, यानी गुणधर्म नंबर पाँच ये आपका कह रहा है कैसे जो है कि आप तोड़ सकते हैं, ठीक है। तो उम्मीद है मेरे प्रिय छात्रों ये जो है चीज़ें आपको अच्छी तरह से समझ में आ गई है। स्टेप बाय स्टेप आपको मैं समझा दिया हूँ कि कैसे जो है कि आपको ये तोड़ना है, तोड़ने का तरीका जो है आपको समझ में आ गया होगा अच्छी तरह से। और ये वीडियो आपको ज़्यादा पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक शेयर अपने दोस्तों में जरूर कीजिएगा, और हमारे साथ नहीं जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़ जाइएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं इसी के साथ अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।